प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तीसरी सरकार थोड़ी कमजोर नजर आ रही है। 2014 और 2019 में जब BJP ने बहुमत के साथ सरकार बनाई तो कई ऐतिहासिक फैसले लिए गए, लेकिन 2024 में मोदी सरकार का रवैया बदला हुआ नजर आ रहा है। पहले जो सरकार बड़े और कड़े फैसलों के लिए जानी जाती थी, वही अब यू-टर्न लेने पर मजबूर हो रही है। क्या यह बदलाव सत्ता में गठबंधन की मजबूरी है या फिर विपक्ष का बढ़ता दबाव? आइए जानते हैं विस्तार से। नमस्कार, आप देख रहे हैं thinq 360 और मैं हूं आपके साथ जावेद खान। 2014 और 2019 के चुनावों में नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में BJP ने बहुमत हासिल किया था। एक तरफ विपक्ष बिखरा हुआ था और कमजोर नजर आ रहा था। इसी ताकत का फायदा उठाते हुए मोदी सरकार ने धारा 370 को हटाने से लेकर 3 तलाक के खिलाफ कानून बनाने तक कई बड़े और ऐतिहासिक फैसले लिए थे। लेकिन तीसरी बार सत्ता में आने के बाद सरकार के तेवर बदले हुए नजर आ रहे हैं। 2024 के चुनाव में BJP को पहले जैसा स्पष्ट बहुमत नहीं मिला। ऐसे में नरेंद्र मोदी को Nitish Kumar की जेडीयू और चंद्रबाबू नायडू की टीडीपी जैसी पार्टियों के साथ मिलकर गठबंधन सरकार बनानी पड़ी। लेकिन इस गठबंधन ने सरकार की स्थिरता और निर्णय लेने की क्षमता पर शायद कुछ सवाल खड़े कर दिए हैं, या यूं कहे कि विपक्ष अब पहले से ज्यादा मजबूत होकर सामने आया है। Rahul Gandhi और अन्य विपक्षी नेताओं ने सरकार को हर कदम पर घेरना शुरू कर दिया है। इसका असर सरकार के फैसलों पर साफ नजर आ रहा है। सबसे ताजा मामला है यूपीएससी के lateral entry का। अगस्त 2024 में यूपीएससी ने 45 पदों पर भर्ती के लिए lateral entry का विज्ञापन जारी किया, लेकिन इनमें आरक्षण का प्रावधान नहीं था। Rahul Gandhi ने इसे दलित, ओबीसी और आदिवासियों के अधिकारों पर सीधा हमला करार दिया। विरोध इतना बढ़ा कि सरकार को यह विज्ञापन वापस लेना पड़ा। इससे पहले भी सरकार ने कई बड़े फैसले वापस लिए हैं, जैसे कि 2021 में कृषि कानूनों के समय सरकार मजबूत थी, लेकिन जनता के आक्रोश के चलते उन्हें यह फैसला वापस लेना पड़ा। Waqf board bill संशोधन मामले में भी सरकार द्वारा मौजूदा कानून में 40 संशोधन प्रस्तावित किए गए थे, जिनमें बोर्ड के मैनेजमेंट में गैर मुस्लिमों को शामिल करने का प्रावधान भी था। लेकिन जैसे ही मसौदा सार्वजनिक हुआ, भारी विरोध शुरू हो गया। नतीजा यह हुआ कि सरकार को बिल जेपीसी यानी कि जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी के पास भेजना पड़ा। अब बात करते हैं broadcasting services bill की। इस बिल के तहत डिजिटल न्यूज और ओटीटी कंटेंट को नियंत्रित करने के लिए सख्त नियम बनाए गए थे। डिजिटल क्रिएटर्स और सोशल मीडिया यूजर्स ने इसका जोरदार विरोध किया और अंत में सरकार को यह ड्राफ्ट भी वापस लेना पड़ा।
इसके अलावा सरकार को long term capital gain tax में बदलाव को भी वापस लेना पड़ा था। बजट 2024-25 में इंडेक्सेशन को खत्म करने के फैसले पर तीखी आलोचना हुई और फिर सरकार ने इस फैसले को वापस ले लिया। विपक्ष के दबाव में सरकार को पुरानी पेंशन योजना को लेकर भी पीछे हटना पड़ा है। हिमाचल प्रदेश और अन्य राज्यों में कांग्रेस के बढ़ते प्रभाव ने इस मुद्दे को और भी जोरदार बना दिया। सरकार ने बीच का रास्ता निकालते हुए unified pension scheme UPS का ऐलान किया, जो कि पुरानी और नई पेंशन योजना का मिश्रण है। पहले जहां BJP अपने दम पर फैसले ले रही थी, अब उसे हर कदम पर विपक्ष की चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है। गठबंधन सरकार की मजबूरी और विपक्ष का बढ़ता दबाव, ये दोनों ही फैक्टर मोदी सरकार को कमजोर दिखा रहे हैं। यह कहना गलत नहीं होगा कि मोदी सरकार के तीसरे कार्यकाल में चुनौतियां पहले से कहीं ज्यादा है। जहां एक ओर विपक्ष मजबूत है, वहीं दूसरी ओर गठबंधन सरकार की मजबूरियां भी है। सवाल यह है कि क्या मोदी सरकार इन चुनौतियों का सामना कर पाएगी या फिर उनकी ये तीसरी सरकार यूं ही मजबूरी में चलती रहेगी। खैर, जो भी होगा वो आपको thinq 360 पर जरूर देखने को मिलेगा, इसलिए बने रहिए हमारे साथ और सब्सक्राइब कर लीजिए thinq 360 को। नमस्कार।